Aryan Khan के घर आने के बाद शाहरुख और गौरी ने Aryan khan को लेकर क्या प्लानिंग की है, क्या कुछ होगा आने वाले दिनों में Mannat में Aryan khan के लिए, इसकी डिटेल्स अब सामने आई है। हम सब जानते हैं कि आज सुबह 11 बजे जब Aryan khan Arthur road jail से बाहर निकले तो शाहरुख और गौरी दोनों ही अपने बेटे को लेने पहुंचे। कहा जाता है कि कार जिसको पूरे काले कपड़े से ढका गया था, अंदर शाहरुख और गौरी भी मौजूद थे। अपनी कार में लेकर Aryan khan को Mannat पहुंचे, जहां पर फैंस ने ढोल नगाड़े पटाखों के साथ Aryan khan का welcome किया। आने वाले समय में कुछ चीजें हैं जो Aryan khan के साथ की जाएगी। एक तो Aryan khan का पूरा चेकअप करवाया जाएगा, क्योंकि जाहिर सी बात है जेल में खबर आ रही थी कि Aryan khan ठीक से खाना नहीं खा रहे हैं, जेल का खाना उन्हें पसंद नहीं आ रहा है, बिस्किट और पानी पर ही वो जिंदा है। ऐसे में उनका न्यूट्रिशन लेवल और ये सारी चीज़ें चेक की जाएगी और उसके बाद उन्हें ठीक से जिस खाने की ज़रूरत है वो खाना उन्हें खिलाया जाएगा। Aryan khan को अगले कुछ महीनों तक या दिनों तक Mannat से बाहर नहीं निकलना अलाउड है, क्योंकि अभी Aryan khan एक बहुत बड़ी मुसीबत से बाहर निकल कर आए हैं। ऐसे में आने वाले कुछ समय तक Aryan khan जो है वो लो प्रोफाइल ही मेंटेन करेंगे। 2 अक्टूबर जिस टाइम Aryan khan arrest हुए थे और आज अगर हम बात कर रहे हैं 30 अक्टूबर की, तो इस बीच Aryan khan की लाइफ में बहुत उतार चढ़ाव आए हैं और कुछ ऐसे इंसिडेंट्स हुए हैं जो मेंटली Aryan khan को परेशान कर सकते हैं। ऐसे में कहा जा रहा है कि किसी साइकेट्रिस्ट के थ्रू Aryan khan की काउंसलिंग भी गौरी खान करवाने वाली है। काउंसलिंग इसलिए ताकि Aryan khan इस दौरान जिस किसी चीज से गुजर कर आए हैं उस चीज से जल्द से जल्द उभर पाए। इसके अलावा अभी आने वाले कुछ समय तक Aryan khan को party और चकाचौंध से दूर रखने की खबर है। जब Aryan khan घर पहुंच ही गए हैं तो शाहरुख के कई सारे फैमिली मेंबर्स ऑलरेडी Mannat पर नजर भी आए थे। बालकनीज में कई लोगों को स्पॉट किया गया था। इसके अलावा कहा जा रहा है कि सुहाना भी जल्द ही मुंबई आएगी Aryan khan के साथ टाइम बिताने के लिए।